तो कोई भी cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको उस cryptocurrency के बारे में रिसर्च करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसकी जो इनसाइट्स हैं, उसके जो फंडामेंटल्स हैं, उसके अंडर जो प्रोजेक्ट्स वगैरह जा रहे हैं या इस वक्त उसकी टेक्निकल एनालिसिस कैसी चल रही है, आपको उस चीज़ के बारे में पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी आप अपने लिए बेस्ट cryptocurrency जो है invest करने के लिए चूज कर पाओगे। अगर आप अपने मतलब इन्वेस्टमेंट्स के लिए बेस्ट crypto ढूंढ रहे हो तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाता है जिसे कहते हैं Mudrex Insights. जैसे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Bitcoin की, ठीक है, तो Bitcoin में अगर आप यहाँ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है Mudrex Insights करके। अब यहाँ पर यहाँ फंडामेंटल्स भी दिखाए जाते हैं, जो Bitcoin है, जो पर्टिकुलर crypto आपने सेलेक्ट करी है उसके, फिर उसके बाद वहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस भी होती है, फिर सेंटिमेंट्स भी होते हैं। तो ये जो फंडामेंटल्स होते हैं बेसिकली इसका ये मतलब हो जाता है कि जो Bitcoin है कि इसके क्या-क्या प्रोजेक्ट्स हैं, कहाँ-कहाँ ये इन्वॉल्व है, कहाँ-कहाँ इसका फ्यूचर में इस्तेमाल किया जाने वाला है। तो उस हिसाब से जो इसके फंडामेंटल्स हैं, जो इसकी बेसिक्स हैं, वो मजबूत हैं या नहीं, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जो भी आप cryptocurrency इन्वेस्टमेंट जिसमें भी आप करना चाहते हो वो फंडामेंटल्स आपको देखने को मिल जाते हैं पूरी तरीके से। चार्ट वाइज आपका जो टोकन परफॉर्मेंस है, टोकन इकोनॉमिक्स है और पार्टनर्स investors हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। और उसके बाद क्या प्रोजेक्ट चल रहे हैं, रिस्क एसेट जो रिस्क मैनेजमेंट है वो कैसा है, लॉन्ग टर्म वैल्यू इसकी क्या है, मतलब बेसिकली फंडामेंटल्स जिस भी कॉइन में आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हो। फिर टेक्निकल आप उसके देख सकते हो कि ओवरऑल पूरा का पूरा टेक्निकल एनालिसिस करने के बाद कैसा क्या उसका जो है वो पूरा चल रहा है, टेक्निकल एनालिसिस में वो क्या बाय करने के लिए इस वक्त सही चल रही है या इस वक्त वो सेल करने के लिए सही है, तो यहाँ पर आप वो पूरा देख सकते हो। रेटिंग वगैरह पूरी की पूरी यहाँ पर आप देख सकते हो, प्राइस ट्रेंड वगैरह, एग्जिट एंट्री जो पॉइंट्स हैं, लोगों ने कब इसके अंदर एग्जिट्स ले रहे हैं, लोग कब एग्जिट्स मतलब एंटर कर रहे हैं, कब एग्जिट कर रहे हैं, मार्केट्स के सेंटिमेंट वगैरह और रिस्क वगैरह इसका कितना है, पूरा टेक्निकल एनालिसिस आपको यहाँ पर मिल सकता है, जिससे आप अपने लिए जो बेस्ट crypto है इन्वेस्टमेंट करने के लिए वो चूज कर सको। फिर आपको लास्ट में सेंटिमेंट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेंटिमेंट मतलब लोगों का क्या रिएक्शन है उस पर्टिकुलर crypto के ऊपर, लोगों का क्या रिएक्शन है, क्या लोग बहुत ज़्यादा बुलिश हैं, क्या लोग उसे बहुत ज़्यादा बेच रहे हैं, या फिर क्या लोग बहुत ज़्यादा बियरिश हैं। तो इस तरीके से आपको वो पूरी चीज़ देखने को मिल जाती है। इस समय बुलिश मतलब Bitcoin चल रहा है, मतलब लोग बहुत ज़्यादा खरीद रहे हैं, तभी तो Bitcoin का प्राइस ऊपर जा रहा है। अगर बियरिश हो जाए यहाँ पर बियरिश, तो मतलब लोग बहुत ज़्यादा बेच रहे हैं। तो उस तरीके से आप प्राइस प्रेडिक्शन, मार्केट का परसेप्शन और जो मार्केट के ट्रेंड्स वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने लिए जो बेस्ट cryptocurrency है जिसके अंदर आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए वो आप यहाँ पर पूरी आइडेंटिफाई, मान लेते हैं आपने किसी भी कॉइन वगैरह का नाम सुना और आप यहाँ पे आके सर्च कर सकते हो, कोई सी भी हम crypto उठा के देख सकते हैं, जैसे इथीरियम ही यहाँ पर देख लेते हैं। तो आपने इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप यहाँ पर आके जो पूरे इनसाइट्स हैं उसके देख सकते हो। इस तरीके से आप अपने लिए crypto आइडेंटिफाई कर सकते हो जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट वगैरह करनी चाहिए, रिसर्च वगैरह यहाँ पर कर सकते हो। तो अगर आप Mudrex को इस्तेमाल करके खुद देखना चाहते हो और ये जो इनसाइट्स का फीचर है इसे खुद इस्तेमाल करके देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप आराम से डिस्क्रिप्शन में लिंक से डाउनलोड कर सकते हो Mudrex को। और ये वाला जो Promo code है वो लगाना बिल्कुल मत भूलना। अगर आप लगाते हो तो आपको आपके फ्रेश नए अकाउंट पे अगर पहली बार पाँच हज़ार से ऊपर का डिपॉजिट करा आपने नए अकाउंट पे तो आपको पाँच सौ रुपये के Bitcoin फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। तो आप वो क्लेम कर सकते हो ये वाला Promo code लगा के। बाकी इतना ही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिली तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।